Welcome to my new video. तो गाइस काफ़ी दिनों के बाद आज मैं ई कल्याण से रिलेटेड एक वीडियो आप लोगों के सामने लेकर के आ रहा हूँ। गाइस अभी ई कल्याण के वेबसाइट पे एक न्यू अपडेट आया है, वही मैं आप लोगों को बताना चाहता था, तो आज का वीडियो इसलिए बना रहा हूँ। तो गाइस ई कल्याण का जो पोर्टल है उसमें कुछ अपडेट्स किए गए हैं। जैसे कि पहले जब हम लोग रिन्यूअल करते थे कोई भी फॉर्म, तो इस तरह से अपना प्रोफाइल ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करते थे, तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे ऑप्शन आता था अप्लाई ऑनलाइन और एक ऑप्शन आता था अप्लाई renewal, ठीक है। तो अभी इन्होंने कुछ चेंजिंग किया है, यहाँ पे जैसा कि आप लोगों को दिख रहा है इन्होंने चेंज किया है और यहाँ पे लिखा है did you change college course for the academic year 2023 to 24। और यहाँ पे जैसे ही आप लोग येस या नो पे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है फॉर्म ओपन हो जाएगा renewal का। क्योंकि ये renewal का है गाइज, इसलिए मैं आज डिपेंड पूरा वीडियो जो है वो डिपेंड होने वाला है renewal पे, ठीक है, बेस्ड होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं renewal का प्रोसेस और अपडेट जो आया है। तो अपडेट के बारे में जैसा कि मैंने यहाँ पे बता दिया है, येस या नो पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आगे हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को renewal करने के लिए आप लोगों को अपना प्रोफाइल ओपन कर लेना है। ekalyan के ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद आपका जो भी मोबाइल नंबर से रजिस्टर था वो रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है, कैप्चा डालना है और लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो इस तरह से आप लोगों का भी ऑप्शन आ रहा होगा। तो अगर आप लोग academic year, course, college details वगैरह चेंज करना चाहते हो तो येस पे क्लिक कीजिएगा, अगर नो पे आ, करना चाहते हो तो नो पे क्लिक कीजिएगा। जैसा कि मैंने अभी अगर येस पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए ये पॉपअप आ रहा है कि your renewal application is cancel to proceed, ठीक है। ये जो है renewal के लिए ये यहाँ पे आ, ऐसा लिख करके आ रहा है। तो अगर ओके पे क्लिक करते हैं तो इस तरह से ये देखिए your renewal application cancelled, apply fresh application registration, ठीक है। जो भी स्टूडेंट्स अगर कॉलेज या फिर जो भी मतलब अपना कॉलेज या फिर बीच में छोड़ करके आ चुके हैं, दूसरे कॉलेज में अपना एडमिशन करवा लिया है, तो वैसे स्टूडेंट्स जो है इस तरह से ये प्रोसेस करके अपना जो है college डिटेल वगैरह चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये सक्सेसफुली का मैसेज आया है, your renewal application cancelled, apply fresh registration for academic year 23-24। वैसे स्टूडेंट जो बीच में अपना रजिस्ट्रेशन करके या फिर एडमिशन लेकर के कॉलेज से दूसरे कॉलेज में ट्रांसफ़र ले लिया है, तो वो लोगों का भी ऑप्शन आ चुका है, आप लोग अपना फ्रेश से अप्लाई कर सकते हो। पहले ऐसा होता था कि आप लोग अप्लाई नहीं कर पा रहे थे, तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे अप्लाई फ्रेश का ऑप्शन आ चुका है गाइस। यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो अप्लाई ऑनलाइन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है फ्रेश से अप्लाई हो जाएगा, यानी कि आप लोग फिर से अपना जो है college का डिटेल, सारा डिटेल वगैरह चेंज कर सकते हो। अपना अगर चाहो तो कोर्स वगैरह चेंज कर सकते हो, अपना सारा बेसिक डिटेल वगैरह, कॉलेज का डिटेल वगैरह इस तरह से फिर से स्टार्टिंग से कर सकते हो। क्योंकि गाइस बहुत सारे स्टूडेंट्स का कमेंट आ रहा था कि मैंने एडमिशन लिया कॉलेज में और बीच में ही मैंने दूसरे कॉलेज में फिर जा कर के एडमिशन करवा लिया, तो मैं अपना जो है फॉर्म फिलअप नहीं कर पा रहा हूँ ई कल्याण का। तो अभी इन्होंने जो है अपडेट इस तरह से दे दिया है, न्यू जो स्टूडेंट है, ठीक है, दूसरे कॉलेज में चले गए हैं, वो इस तरह से अपना जो है आ, फिर से फ्रेश से अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं हो, हो रहा है गाइस, ठीक है। और अप्लाई करने के ऊपर मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग ने पहले भरा था टेंथ का डिटेल, टेंथ का डिटेल, फिर पर्सनल डिटेल, यहाँ पे देखिए पर्सनल डिटेल, उसके बाद नीचे कॉलेज का डिटेल जो भी चेंज किया है आपने उसका डिटेल डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे क्लास ईयर का डिटेल, लास्ट ईयर का, फिर एड्रेस वगैरह डाल करके नीचे यहाँ पे सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। वन एम बी तक होना चाहिए गाइस, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए डॉक्यूमेंट का साइज। फिर नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, सारा रेसिडेंट, कास्ट, इनकम वगैरह डालना है, उसका नंबर लिखना है यहाँ पे, सर्टिफिकेट नंबर, और नीचे इनकम का यहाँ पे डेट दिया हुआ है, एक सितंबर से होना, उसके मतलब एक सितंबर या उससे बाद का होना चाहिए, ठीक है, उसके पहले का नहीं चलेगा। फिर बोनाफाइड कॉलेज का, स्टूडेंट का, ये सारा कुछ आप लोग को मार्कशीट वगैरह अपलोड करके ये कैप्चा यहाँ पे डालना होगा। और कैप्चा डाल के जैसे ही प्रीव्यू पे क्लिक कीजिएगा आपका फॉर्म इस तरह से ओपन हो जाएगा। सारा एक बार चेक कर लेना है और कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा, सबमिट हो जाएगा, आपके मोबाइल पे सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। तो गाइज़ ये अपडेट काफ़ी अच्छा हो चुका है, ठीक है, मतलब ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने अपना कॉलेज वगैरह चेंज कर दिया है बीच में ही, तो वो लोग भी अब अपना जो है अप्लाई कर सकते हो फिर से। तो ये था गाइज़, यही मैं बताने के लिए आज का वीडियो बना रहा था, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा बोल रहे थे कि मैंने तो चेंज कर लिया है, अप्लाई भी नहीं हो रहा है। तो हाँ गाइज़, पहले अप्लाई नहीं हो रहा था, मैंने भी ट्राई किया था, लेकिन अभी इसका अपडेट आ चुका है, ठीक है। तो जल्दी से अपना जो है कॉलेज कोर्स वगैरह, इंस्टीट्यूट वगैरह चेंज कीजिए, फ्रेश अप्लाई कीजिए और आप लोग जो है अपना आ, ये जो है स्कॉलरशिप का लाभ उठाइए। तो गाइज़ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब। मिलते हैं अपने नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till now bye bye guys. और कोई भी क्वेरी हो तो जल्दी से कमेंट कीजिएगा, Instagram में फॉलो कीजिए, Instagram में डीएम कीजिएगा, मैं सारे क्वेश्चंस का आंसर देता हूँ गाइज। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।